इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे IRCTC के बारे में, जिसने कि जस्ट अभी अपने क्वार्टर टू के नंबर्स की अनाउंसमेंट कर दी। तो चलिए देखते हैं IRCTC के इस बार के नंबर्स कैसे रहे। तो डिस्कस करेंगे हम लोग कंपनी के रिजल्ट्स। पहले आउटकम की बात करें तो पहली चीज जो कवर हुई है वो कंपनी के रिजल्ट्स। देन उसके बाद एक इंटरिम डिविडेंड की अनाउंसमेंट हुई है जो कि चार रुपए प्रति शेयर का है, अपनी फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग 200% का है और रिकॉर्ड डेट जो कि पहले ही अनाउंस हो चुकी थी 14 नवंबर 2024। उसके बाद एक इंटरनल ऑडिटर की अपॉइंटमेंट हुई। तो सिर्फ ये तीन चीजें कवर हुई हैं, डिविडेंड, रिजल्ट्स, एक अपॉइंटमेंट। तो बोनस से रिगार्डिंग तो कोई न्यूज नहीं है, बट कंपनी ने काफी अच्छे डिविडेंड की अनाउंसमेंट जरूर करी। तो चलिए देखते हैं IRCTC के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। सारे फिगर लैक्स में इन करोड़ में बात करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सपोर्ट नहीं किया तो प्लीज आप इस चैनल को भी सपोर्ट करें, सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही 5 से 10 मिनट में सबसे पहले अपडेट आपको इसी चैनल पे देखने को मिलेगा। तो क्वार्टर टू की अर्निंग से क्वार्टर वन की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर टू का डेटा थर्ड कॉलम में। रेवेन्यू की बात करें जो कि ईयरली 992 करोड़ से 1063 पे आ गया, क्वार्टरली 1100 से 1063 पे। तो रेवेन्यू इस बार क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह में डाउन देखने को मिल रहा है। और मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो आपका जो एस्टिमेट था वो 1125 करोड़ का था, तो बिल्कुल मार्केट एस्टिमेट हमें यहाँ मिस होता हुआ देखने को मिला और रेवेन्यू भी डाउन है। देन उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम जो कि 1039 से 1100 पे आ गई, क्वार्टरली 1169 से 1123 पे। तो आपको इनकम क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों जगह इस बार डाउन देखने को मिलेगी। देन बात करते हैं कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस जो कि होते हैं खर्चे, तो ईयरली खर्चे बढ़ चुके हैं जो कि 644 से 707 पे आ गए। क्वार्टरली एक्सपेंसेस का मैं 759 से 707 पे। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या loss for the period after all the adjustment कितना हुआ। तो अगर दोस्तों प्रॉफिट्स की बात करिए जो कि लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे तो कंपनी के जो टोटल प्रॉफिट थे वो अप्रॉक्सीमेटली 296 करोड़ के थे, वो इस बार 305 पे आ गए। और क्वार्टर वन में 307 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो थ्री, थ्री जीरो फाइव पे आ गए। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक नॉमिनल सी गिरावट है और ईयरली बेसिस पे आपको उछाल एक देखने को बिल्कुल मिल रही है। और मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो मार्केट का अनुमान थोड़ा सा ज्यादा था जो कि था 316 करोड़ का, जो कि हमें मिस होता हुआ देखने को बिल्कुल मिल रहा है। तो मार्केट एस्टिमेट के हिसाब से तो नंबर्स नहीं है, बट ईयरली बेसिस पे आपको थोड़ी बहुत ग्रोथ देखने को मिल रही है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक थोड़ी बहुत गिरावट भी देखने को मिल रही है करीबन 2 करोड़ की। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में ईयरली प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी 3.68 से 3.85 क्वार्टरली आपको ईपीएस फ्लैट देखने को मिल रहा है 3.85। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे IRCTC के नंबर्स जो कि बिल्कुल अगर आप देखेंगे तो मार्केट एस्टिमेट को मीट नहीं कर पाए, तो हो सकता है इस बेसिस पे करेक्शन आ सकता है। तो आपके पास कितने शेयर्स हैं IRCTC के, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।